हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar with Ayush. और दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले हैं datapatterns के आईपीओ की लिस्टिंग डे स्ट्रैटेजी के बारे में। जैसा कि दोस्तों आप सबको पता है कि कल datapatterns का आईपीओ आपको लिस्ट होता हुआ देखने को मिलेगा मार्केट के अंदर, तो किस प्रकार की लिस्टिंग होती हुई देखने को मिलेगी ये तो आप सबको पता ही होगा कि प्रॉफिट तो होता हुआ देखने को मिलेगा, बट सबसे बड़ा पॉइंट है कि कितना प्रॉफिट होता हुआ देखने को मिलेगा। इसके ऊपर दोस्तों इस वीडियो में बात करेंगे, तो वीडियो को ज़रूर आप पूरा देखिएगा। फ्रेंड्स अगर आप चैनल से पहली बार जुड़ें तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आपको ये वीडियो बढ़िया लगे तो वीडियो को लाइक करके आप ज़रूर जाइएगा। सो फ्रेंड्स datapatterns सबसे पहले कुछ इन्फॉर्मेशन जान लेते हैं। तो याद रखिएगा आपको जो एक शेयर कल मिलता हुआ देखने को मिलेगा वो मिलेगा फाइव हंड्रेड एटी फाइव रुपीज़ का। पाँच सौ पिचासी रुपये का आपको एक शेयर मिलता हुआ देखने को मिलेगा। ये बात आप सबको समझ में आनी चाहिए। एंड अगर आप देखेंगे तो आपको टोटल शेयर्स मिलते हुए देखने को मिलेंगे कल 25 और 585, यानी 585 के 25 शेयर्स मिलेंगे और फेस वैल्यू रुपीज़ टू। तो चलिए अभी फेस वैल्यू तो इंपॉर्टेंस नहीं रखती, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंस क्या रखता है कि यहाँ पर कितना प्रॉफिट होता हुआ देखने को मिलेगा, प्रॉफिट का फिगर क्या होगा। एंड उसके, उसके बाद बात करेंगे कि आपको होल्ड करके चलना चाहिए कि सेल करना है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है प्रॉफिट के साथ साथ। हाँ, उससे पहले एक बात बता देता हूँ सबको, काफ़ी ज़्यादा कमेंट सेक्शन में आ रहा था कि सर हमारा रिफंड कब आएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, रिफंड की जो डेट थी वो तो नेक्स्ट डे ऑफ अलॉटमेंट ही होती है, तो अब तक रिफंड आपको आ जाना चाहिए था। बट अगर अभी तक आपको रिफंड नहीं आया तो आप चिंता मत करिए, आप यहाँ पर जा सकते हैं आपके बैंक के पास, वहाँ पे जाके पूछ सकते हैं कि हमारा रिफंड अभी तक नहीं आया। तो जो आपका वो मैंडेट है उसको वो कैंसिल कर देंगे, जो आपका मैंडेट आ रहा होगा ना वो आपके मैंडेट को कैंसिल कर देंगे, या फिर जो आपके मैंडेट की एक्सपायरी डे है उस दिन आपके पैसे वापस आ जाएँगे अगर इन केस अभी नहीं आते हैं तो। तो ये आप चिंता मत करिए, आपके पैसे कहीं नहीं जाएँगे, आपके पैसे आपको वापस मिल जाएँगे। जिनके पास, जिन्होंने की भी आईपीओ नहीं लगा है, जिनके आईपीओ लग गया उनका तो पैसा कट ही गया होगा। हाँ, बात रही डीमैट में शेयर्स आने की, तो देखिए डीमैट में अब तक आ जाने चाहिए शेयर्स, बट अगर अभी तक नहीं आए तो उसके बारे में भी कोई चिंता नहीं है। कल नौ पंद्रह से पहले आपके जो शेयर्स है वो आपको रिफ्लेक्ट करने लग जाएँगे आपके डीमैट के अंदर, तो इस बारे में भी कोई चिंता मत करिएगा। जिन लोगों को आईपीओ लगा है कि हमारे अभी तक शेयर्स नहीं आए, कोई दिक्कत की बात नहीं है, आपको नौ पंद्रह से पहले कल, कल में आपके जो शेयर्स है वो आपके डीमैट में रिफ्लेक्ट करने लग जाएँगे। अब देख लेते हैं फ्रेंड्स कितना ग्रे मार्केट चल रहा है। तो फ्रेंड्स देखिए जो अभी लेटेस्ट ग्रे मार्केट चल रही है, इसकी आपको ग्रे मार्केट साफ साफ देखने को मिलेगा। जो सात बजे अपडेट हुई है उसके मुताबिक करीबन तीन सौ तीस रुपये आपको मिल रहे हैं। कितने? थ्री हंड्रेड एंड थर्टी रुपीज़ आपको मिलते हुए देखने को मिल रहे हैं आईपीओ के अंदर। और ये बढ़िया है, मतलब अच्छा खासा आपको देखिए यहाँ पे ग्रे मार्केट चलता हुआ देखने को मिल रहा है। पाँच सौ पचासी रुपये का तो प्राइस बैंड ही है ना, एंड वहाँ पे आपको तीन सौ तीस रुपये और मिल रहे हैं। तो क्या एग्जैक्ट वे फिगर होगा? तो देखिए एग्जैक्ट कभी भी कुछ नहीं होता है।
तो देखिए एक्यूरेट कभी भी कुछ नहीं होता है, लेकिन हाँ हम मान के चल सकते हैं कि एक price लगा के चलेंगे। ओके, अब price क्या लगा के चलनी है ये इंपॉर्टेंट है। देखिए जिस प्रकार से अभी ग्रे मार्केट चल रहा है एंड जो आईपीओ का price बैंड है वो है five hundred and eighty five rupees का, तीन सौ तीस रुपये आपको यहाँ पे और मिलते हुए देखने को मिल रहे हैं अकॉर्डिंग टू gmp. तो देखिए जो listing होती हुई देखने को मिलेगी, आप मान के चलिए अराउंड nine hundred and fifteen rupees. Okay, नौ सौ पंद्रह रुपये के आसपास listing होती हुई देखने को मिल सकती है। तो डेफिनेटली नौ सौ पंद्रह जो रेंज होगी वो रेंज होगी, याद रखिएगा कभी भी कभी भी जो आपको एग्जैक्ट price नहीं होगी, लेकिन एक रेंज मान के चलनी है। तो अभी फ्रेंड्स जो रेंज बना के चलेंगे आप कल के लिए, वो आप मान के चलिए कि कम से कम आपको जो कल की रेंज है वो नौ सौ रुपये से लगाकर, या फिर अब मैं कहूँ आठ सौ अस्सी प्रिसाइसिवली, आठ सौ अस्सी रुपये से लगाकर आपको देखने को मिलेगा। ये जो रेंज रहेगी वो रहेगी अराउंड वन थाउजेंड एंड फिफ्टी, एक हज़ार पचास। यानी आपको जो कल listing होती हुई देखने को मिलेगी वो आठ सौ अस्सी रुपये से लगाकर एक हज़ार पचास के बीच में होती हुई देखने को मिलेगी। एंड डेफिनेटली ये फिगर आपको आता हुआ देखने को मिल सकता है। अगर आठ सौ अस्सी के नीचे होती है तो देखिए ये जो listing रहेगी वो थोड़ी सी डाउन listing रहेगी, यानी अच्छी listing नहीं है। लेकिन अगर एक हज़ार पचास के ऊपर एक खुलता है तो मान के चलिए ये ब्रिलियंट listing है। एट एटी से देखिए वन जीरो फाइव जीरो का रेंज आपको मैं क्यों बता रहा हूँ, because आज की listing बहुत इंपॉर्टेंट थी। आज याद रखिएगा मेड प्लस की listing होती हुई देखने को मिली एंड वो listing जो हुई वो आज एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी हुई। किसी ने सोचा नहीं था कि देखिए एक हज़ार रुपये के ऊपर खुलता हुआ देखने को मिलेगा, लेकिन वो एक हज़ार के ऊपर भी खुला, देन ग्यारह सौ के ऊपर भी गया। यानी आईपीओ के अंदर अगर आप देखेंगे तो अभी डेफिनेटली आपको ज़्यादा पैसा आता हुआ देखने को मिला। जिन जिन आईपीओ में वो आईपीओ बढ़िया listing करते हुए देखने को मिलेंगे। तो बिल्कुल कल की रेंज आप सब समझ लीजिए कि कल की जो रेंज रहेगी इस आईपीओ की वो रहेगी एट हंड्रेड एंड एटी रुपीज़ लगाकर वन ज़ीरो फाइव ज़ीरो की। अब बात कर लेते हैं फ्रेंड्स प्रॉफिट का, कितना ओवरऑल प्रॉफिट यहाँ पे आपको होता हुआ देखने को मिलेगा। तो देखिए जो प्रॉफिट की रेंज है वो मुझे लगता है कि साफ-साफ यहाँ पे बन सकती है कल के लिए आठ हज़ार रुपये से लगाकर दस हज़ार रुपये। कम से कम मैं आपको बता रहा हूँ कि आठ हज़ार रुपये का प्रॉफिट तो आपको होता हुआ देखने को मिलेगा ही मिलेगा। अब मार्केट अगर कल वो सिनेरियो में आपको सौ दो सौ पॉइंट नीचे चल रहा था तब बात अलग हो सकती है, ये भी आप मान के चलिएगा एक्सेप्शंस क्या है। लेकिन अदरवाइज देखिए मेरे हिसाब से कम से कम आप मान के चलिए कि जो कल आपको ये प्रॉफिट है उसका फिगर करीबन आठ हज़ार रुपये का तो होता हुआ देखने को मिलेगा ही मिलेगा। यानी एट थाउजेंड रुपीज़ का प्रॉफिट होगा, एट थाउजेंड से कम से कम मान के चलिए दस हज़ार रुपये तक की रेंज रहेगी प्रॉफिट की। इससे ऊपर जाने के चांसेस अभी जो है वो है हाई। टेन थाउजेंड रुपीज़ ज़्यादा प्रॉफिट होने के चांसेस अभी आपको काफ़ी हाई देखने को मिलेंगे। क्यों? बिकॉज मार्केट के अंदर मोमेंटम बढ़िया है एंड प्लस आज की जो listing थी वो सॉलिड हुई, तो ये एक सबसे बड़ा इसके लिए कह सकते हैं कि प्लस पॉइंट है। इसके कारण मुझे लगता है कि हाँ यहाँ पे listing बढ़िया होती हुई देखने को मिल सकती है। तो बिल्कुल यहाँ पर जिनके पास भी आईपीओ आया है आप बिल्कुल तगड़े प्रॉफिट के लिए कल तैयार रहिए, आपको बढ़िया प्रॉफिट होता हुआ देखने को मिलेगा, कोई भी चिंता लगा के नहीं चलनी है। लेकिन अब नेक्स्ट क्वेश्चन निकल के आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि आपको होल्ड करना है या फिर कल प्रॉफिट लेके सेल कर देना है।
इन दोनों में क्या करना है? सबसे बड़ा क्वेश्चन आप सबके डेफिनेटली माइंड में होगा। तो डेफिनेटली आपको सलाह क्या रहेगी मेरी, अभी इसको होल्ड करिए। क्या करना है? होल्ड करना है। अगर आपने सिर्फ listing गेन के लिए लगाया तब आपको मैं ये कहूँगा कि पार्शियल बुक करके चलिएगा। कितना पार्शियल, पूरा नहीं सेल करना है, पार्शियल बुक करके चलना है। एंड ये याद रखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है कि आप पार्शियल बुक करके चलेंगे तो बिल्कुल सही रहेगा, क्योंकि datapatterns जिस प्रकार की कंपनी है बहुत शानदार कंपनी है, मतलब बहुत ज़्यादा शानदार कंपनी है। एंड बिल्कुल इसके अंदर पोटेंशियल है कि आगे चल के बहुत बढ़िया करेगा। तो ये बात सोच के चलनी है, तो बिल्कुल इसको पार्शियल बुक करके चले। अदरवाइज जिन लोगों ने सिर्फ listing गेन के लगाते हैं कि पूरा प्रॉफिट हमको बुक करना है, तो डेफिनेटली आपकी मर्जी, आपको सेल करना है, आपका पैसा, ये बात समझ के चलिएगा। मैं आपको सिर्फ एक सुझाव दे रहा हूँ अपना। लेकिन अगर किसी को बाय भी करना है तो वो क्या बाय कर सकते हैं? तो देखिए बाइंग की जो रेंज रहेगी वो आठ सौ रुपये के आसपास की रहेगी। आठ सौ रुपये के ऊपर निकल गया, इसका मतलब आप समझ लीजिए कि आपकी बाइंग रेंज के बाहर है ये, because फिर यहाँ से थोड़ा बहुत तो मान के चलिए कि आपको फ्लक्चुएशन एंड प्रॉफिट बुकिंग होती हुई देखने को मिलेगी मिलेगी। लेकिन अगर आपको अभी भी रेंज बाय करनी है तो मैं आपको बाइंग रेंज दे सकता हूँ कि 800 से 900 के बीच में अगर आपको मिल जाता है तो बाय कर लीजिएगा, बिल्कुल परचेस करने वाला स्टॉक है ये। Because मुझे लगता है कि देखिए होगा क्या, कल सबसे बड़ी बात, कल सबसे बड़ी बात तो देखिए तेज़ी होगी इसके अंदर, उसके बाद क्या होता है कि बहुत सारे जो फंड्स होते हैं वो शेयर को बाय कर लेते हैं, उसके बाद स्टॉक के अंदर और तेज़ी हो जाती है, उसके बाद थोड़ी थोड़ी गिरावट आती है, तो ये भी एक सिनेरियो क्रिएट होता है, तो वो सोच के डेफिनेटली आप चल सकते हैं। अदरवाइज बिल्कुल अभी तो यहाँ पे ज़्यादा मैं बाइंग के सजेशन नहीं दूंगा नए इन्वेस्टर्स को, because ये बहुत फ्लक्चुएशंस रहते हैं एंड कुछ कह नहीं सकते, सबसे बड़ी बात। लेकिन हाँ, लॉन्ग टर्म के बेसिस पे अगर आपको लेना है स्टॉक तो अनडाउटेडली पिक कर सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है, कंपनी बेहद शानदार है एंड यहाँ पर पैसा बन सकता है, बड़ा बन सकता है, ये बात आप सोच के चल सकते हैं। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही था, होप सो वीडियो बढ़िया लगा होगा आपको, सारे पॉइंट्स क्लियर कर दिए हैं। अगर आपको और भी कोई डाउट है तो डेफिनेटली कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आपको यहाँ पे और क्या डाउट है। And definitely don't miss to like the and share the video and subscribe also आप कर लीजिएगा। तो friends thank you for watching this video.